Namaskar Dosto, आज का वीडियो प्रेग्नेंट महिलाओं के लिए बहुत ही ज़रूरी होने वाला है, क्योंकि आज के इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं कि आप प्रेग्नेंट होने के बाद यह कैसे जान सकते हैं कि आपके पेट में पल रहा बच्चा एक लड़का है या लड़की। दोस्तों, डिलीवरी होने से पहले यह पता करना कि आपके पेट में पल रहा बच्चा लड़का है या लड़की, यह गैरकानूनी होता है, यानी कि इनलीगल होता है। तो इसको देखते हुए मैं आपको कोई ऐसा टेस्ट नहीं बताऊंगा जिसको करवाने के बाद आप यह जान सकते हैं कि आपके पेट में पल रहा बच्चा लड़का है या लड़की है। लेकिन मैं आपको इस वीडियो में कुछ ऐसे सिम्टम्स के बारे में बताने वाला हूं जिन सिम्टम्स को देखकर आप यह आसानी से पता कर सकते हैं कि आपके पेट में पल रहा बच्चा लड़का है या लड़की है। तो चलिए दोस्तों, वीडियो स्टार्ट करते हैं। लेकिन वीडियो स्टार्ट करने से पहले मैं आपको बता दूं कि मैंने प्रेगनेंसी रिलेटेड बहुत सारे वीडियो बनाए हैं जिसको देखकर आप अपनी नॉलेज को और भी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं। तो अगर आप मेरे चैनल में नए हैं तो वीडियो को लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल आइकन ऑन कर लीजिए ताकि आगे के आने वाले वीडियोज़ की नोटिफिकेशन आप बिल्कुल भी मिस ना कर सकें। तो मैं हूं शिवम और आप देख रहे हैं Medical Mantr. तो चलिए वीडियो स्टार्ट करते हैं। दोस्तों, यहाँ मैं जो आपको सिम्टम्स बताने जा रहा हूँ वो सिम्टम्स आप 20 हफ्तों के बाद महसूस करना शुरू कर सकते हैं। नंबर एक, प्रेगनेंसी में लड़के होने के लक्षण में आप सुंदर नहीं दिखती हैं। दोस्तों, प्रेगनेंसी के दौरान आपकी सुंदरता कम हो जाती है। ऐसा माना जाता है कि आपके शरीर में उपस्थित हार्मोन्स आपको आलसीपन और चेहरे में कील मुहासे दे सकते हैं, जो लड़का होने के चांसेस काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। जिन महिलाओं को लूज मोशंस नहीं होते हैं उन्हें लड़के होने के चांसेस भी काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाते हैं। अगर गर्भ में लड़की है तो महिलाओं के त्वचा में सुंदर और चमकदार बनी रहती है। मतलब यदि गर्भधारण के समय महिला की सुंदरता खो देती है तो आप समझ सकते हैं कि आपके पेट में पल रहा बच्चा एक लड़का है। नंबर दो, गर्भ में लड़के होने का लक्षण पैर ठंडा होना। दोस्तों, इस तरह का अनुमान और परिणाम सही मिलता है खास तौर पर जब आपका पहला बच्चा हो। यदि आपके हाथ पैर जल्दी ठंडे हो जाते हैं तो इस बात का अनुमान लगाया जा सकता है कि आपके पेट में पल रहा बच्चा एक लड़का हो सकता है। नंबर तीन, बच्चे होने का लक्षण है बच्चे के दिल की धड़कन का धीमा होना। दोस्तों, पेट में बच्चे के दिल की आवाज़ सुनने में जो खुशी मिलती है उसे बताया नहीं जा सकता है। ऐसा माना जाता है कि गर्भ में बच्चे की धड़कन से उसके लड़का या लड़की होने का पता लगाया जा सकता है। गर्भ में बच्चे का दिल लगभग एक मिनट में 140 बार धड़कता है। यदि बच्चे की धड़कन इससे कम होती है तो यह गर्भ में बच्चे का लड़का होने की संभावना काफ़ी ज़्यादा बढ़ जाती है। यदि आप डॉक्टर के पास जाते हैं तो बच्चे की धड़कनों की जानकारी जरूर लें। नंबर चार, गर्भ में लड़का होने का लक्षण बालों का अधिक उगना। दोस्तों, गर्भावस्था में बहुत सी समस्याओं को जन्म देती हैं।
गर्भावस्था के समय बहुत सी महिलाओं के बालों में वृद्धि होती है, जिसके चलते उनकी चोटी काफ़ी मोटी और मजबूत हो जाती है। यह आपके शरीर में हार्मोनल्स की परिवर्तन के फलस्वरूप होता है। ऐसा माना जाता है कि गर्भधारण के समय जिन महिलाओं के बालों में वृद्धि के संकेत होते हैं वह लड़के को जन्म दे सकते हैं। नंबर पाँच, गर्भ में लड़का होने का लक्षण होता है हथेलियों का सूखना। दोस्तों, गर्भावस्था के दौरान यदि आपकी हथेलियां सूखी और चमड़ी निकल रही है तो यह माना जा सकता है कि आप एक लड़के की मां बन सकती हैं। गर्भावस्था के दौरान आप अपनी त्वचा में रूखापन और खुजली से पीड़ित महसूस कर सकती हैं। यदि आप इसमें कोई क्रीम लगाने के बाद भी आपको कोई फ़ायदा नहीं मिल रहा है तो आप समझ सकते हैं कि आपके पेट में पल रहा बच्चा एक लड़का हो सकता है। नंबर छः, लड़के होने का लक्षण है पेट का भारी होना। दोस्तों, बुजुर्ग महिलाएं आपके पेट को टटोलकर उसको अच्छे से निरीक्षण करके यह बता देती थीं कि आपके पेट में पल रहा बच्चा लड़का है या लड़की है। ऐसा माना जाता है कि लड़के का वजन लड़की के वजन से काफ़ी ज़्यादा होता है। यदि आपका पेट नीचे की ओर काफ़ी भारी झुका हुआ है तो यह लक्षण हो सकता है कि आपके पेट में पल रहा बच्चा एक लड़का हो। नंबर सात, लड़के होने का लक्षण है अधिक गुस्सा आना। दोस्तों, गर्भावस्था के दौरान यदि आपको ज़्यादा गुस्सा आता है तो आप यह अनुमान लगा सकते हैं कि आपके पेट में पल रहा बच्चा एक लड़का हो सकता है। नंबर आठ, लड़का होने का लक्षण है आपको अधिक स्वादिष्ट भोजन की लालसा होना। दोस्तों, गर्भावस्था के दौरान खान पान पर विशेष ध्यान दिया जाता है। आपके खाने की इच्छाओं और खाने का स्वाद आपके बच्चे के लड़का या लड़की होने की पहचान करने में भी काफ़ी मदद कर सकता है। क्या आपको गर्भावस्था के समय खट्टे और नमकीन भोजन की इच्छा होती है? अगर ऐसी बात है तो आप एक लड़के को जन्म दे सकती हैं। गर्भावस्था के दौरान इन खाद्य पदार्थों के अलावा पौष्टिक भोजन पर भी काफ़ी ध्यान आपको देना चाहिए। नंबर नौ, लड़का होने का लक्षण है पेट में कुछ गहरी रेखाओं का दिखाई देना। दोस्तों, ज़्यादातर महिलाओं के गर्भावस्था के समय पेट में कुछ गहरी रेखाएं दिखाई देती हैं, जिन्हें लाइनिया निग्रा के नाम से जानते हैं। यदि आपके गर्भ में लड़का है तो इस प्रकार की रेखाएं आपके पेट के नीचे की तरफ फैलती हैं। यदि यह रेखाएं टूटती हैं तो इसके संकेत होते हैं कि आपके पेट में पल रहा बच्चा एक लड़का है। सभी महिलाओं में इस प्रकार के लक्षण नहीं दिखाई देते हैं, लेकिन यदि आपको यह लक्षण दिखाई दे रहे हैं तो आप समझ सकते हैं कि आपके पेट में पल रहा बच्चा एक लड़का है। नंबर दस, लड़का होने का लक्षण है पेशाब का रंग। दोस्तों, बहुत सारी महिलाओं का यह मानना होता है कि उस समय उनको अलग-अलग तरीके खाने की होते हैं तो उनसे उनका पेशाब का रंग बदल जाता है। लेकिन एक यह भी कारण होता है, जो महिलाएं लड़के को जन्म देती हैं उनका पेशाब का रंग काफ़ी गहरा होता है, लेकिन जो महिलाएं लड़कियों को जन्म देती हैं उनका पेशाब का रंग काफ़ी हल्का होता है। तो यदि आपका पेशाब का रंग काफ़ी डार्क है तो आप ये समझ सकते हैं कि आपके पेट में पल रहा बच्चा एक लड़का हो सकता है। दोस्तों, यहाँ तक आप लोगों ने इस video के माध्यम से जाना कि आप कुछ symptoms के जरिए यह कैसे पता लगा सकते हैं कि आपके पेट में पल रहा बच्चा एक लड़का है या लड़की है। दोस्तों, हो सके तो हमें इन symptoms को नज़रअंदाज करना चाहिए, क्योंकि घर में लड़का हो या लड़की, हमें उससे कोई फ़र्क नहीं पड़ना चाहिए। दोस्तों, यह symptoms बस एक अनुमान भर होते हैं, इनसे आप यह हंड्रेड परसेंट नहीं बता सकते हैं कि आपके पेट में पल रहा बच्चा लड़का है या लड़की है। तो आप इन symptoms को नज़रअंदाज करके अपने प्रेगनेंसी पर ध्यान दें और अपने होने वाले बच्चे की केयर काफ़ी ज़्यादा अच्छे से करें। तो यदि आपको यह video काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है तो video को like करें, चैनल को subscribe करें और bell icon दबाना ना भूलें, ताकि आगे के आने वाले वीडियोस की नोटिफिकेशन आप बिल्कुल भी मिस ना कर सकें। Thank you.